Hello everyone, uh, today I am going to solve one more question of CSIR NET JRF July 2024. Okay, जो अभी uh, परसों ये एग्ज़ाम हुआ है। तो uh, ये कुछ क्वेश्चन मुझे स्टूडेंट ने भेजे हैं तो इनको सॉल्व करते हैं ठीक है ना? आप अपना आंसर मैच करिएगा इनसे। सो, देखिए क्या क्वेश्चन है। uh, एक मैट्रिक्स गिवन है टू क्रॉस टू का ए जिसकी एंट्री है two A B C okay and given that six is an one of its eigen value अब सिक्स इसकी एक आइगन वैल्यू है, ठीक है? तो हमें यहाँ से बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन पता चल जाती है, ठीक है ना? So you can underline this point six is an one of its eigen value ये एक की पॉइंट मिल गया आपको। Which of the following is is necessary true ये फोर ऑप्शन स्टूडेंट्स ने भेजे हैं, ये वेरी भी कर सकते हैं। I think इसमें कुछ वेरिएशन भी हो सकता है, लेकिन ये फोर ऑप्शन जो भेजे हैं मैंने स्टूडेंट्स ने, वो मैंने यहाँ पर राइट डाउन किए हैं। फर्स्ट वन क्या है? A dot B equal to zero second one is eight plus B equal to eight third one is twenty four minus A B equal to four C and fourth one is four C minus A B equal to twenty four ठीक है? तो हम डिस्कार्ड मेथड यूज़ करते हैं इसको सॉल्व करने के लिए पहले। कुछ ऑप्शन को डिस्कार्ड करते हैं। देखो मैंने सपोज कर लिया कि uh, ये कह रहा सिक्स एक आइगन वैल्यू है ओके तो अगर आइगन वैल्यू सिक्स है तो इसका जो रो सम है वो सिक्स होगा किसी मतलब एक एक रो इसकी सिक्स हो सकती है। तो अगर आप ए और बी को ज़ीरो ले लें, ठीक है, और सी को आप सिक्स ले लें सपोज ठीक है तो अगर सी को आप सिक्स ले लेंगे तो कुछ ऐसा मैट्रिक्स बन गया, ये दोनों आपके ज़ीरो हो गए ए और बी सिक्स हमने सी ले लिया और ये हमारा टू यहाँ पर गिवन था। तो देखो ज़रा ध्यान से, हम डिस्कार्ड कर रहे हैं बेसिकली हम प्रूफ नहीं कर रहे हैं, हम डिस्कार्ड कर रहे हैं। तो यहाँ पर ए प्लस इसकी आइगन वैल्यू आइगन वैल्यू यहाँ पर कितनी है? अब ये आइगन वैल्यू आप देख रहे हैं यहाँ पर टू और सिक्स आइगन वैल्यू हो गई, ठीक है ना? सो ए इक्वल टू हमने जीरो लिया बी इक्वल टू जीरो लिया तो हमें ये मैट्रिक्स मिलता है ओके तो यहाँ से अगर आप ये देखेंगे, देखो इसकी सिक्स एक आइगन वैल्यू है no doubt six eigen value है तो उसको ये हमारी कंडीशन फुलफिल हो रही है जो क्वेश्चन की है, लेकिन इस ए बी को जीरो लेने से ये वाला जो बी ऑप्शन है ये डिस्कार्ड हो जाता है ओके क्योंकि zero plus zero equal to zero which is not equal to eight okay अब आप सोच रहे होंगे ए ए ऑप्शन तो ट्रू हो रहा है, लेकिन हमें ट्रू नहीं देखना है, यहाँ पर हमें बेसिकली फॉल्स देखना है। अब हम बात करते हैं सी ऑप्शन की। सी ऑप्शन क्या है? Twenty four minus A B. अगर ए बी की वैल्यू हम जीरो ले लें तो जीरो हो गया twenty four equal to four times यहाँ सी की वैल्यू सिक्स लें, twenty four equal twenty four. लेकिन अभी इस पर भी नहीं जाएंगे हम, अभी हम डी ऑप्शन को देखते हैं अपने, क्योंकि हमें डिस्कार्ड करने हैं इसमें। तो अगर हम सी की वैल्यू यहाँ सिक्स ले लेते हैं, ठीक है, और फिर से यहाँ ए और बी को हम जीरो लेते हैं तो ये भी ट्रू हो रहा है, ठीक है। लेकिन हम ट्रू को ये नहीं कह सकते कि ये सब ट्रू हो गए।
तो एक डिस्कार्ड कर दिया। अब हम आ, कुछ क्योंकि क्वेश्चन में देखो कुछ और इसको चेंज करते हैं। हम ये देखते हैं यहाँ पर सिक्स सिक्स आइगन वैल्यू है इसकी। तो इसका मतलब क्या हो रहा है आपको पता है ना अगर सिक्स आइगन वैल्यू तो रो सम जो है वो सिक्स होना चाहिए। रो सम सिक्स होना चाहिए मैट्रिक्स का। तो कुछ एक मैट्रिक्स दोबारा से हम क्रिएट कर लेते हैं। सपोज़ हमने कुछ नई वैल्यूज़ ले ली और अब के जो हमारा ये ए बना कुछ ऐसे बन गया कि जो यहाँ पर हमारा ये टू तो फिक्स है तो यहाँ पर फोर लिख दीजिए आप क्योंकि हमें रो रो सम सिक्स चाहिए। ओके सिमिलरली आप इसको भी टू और फोर लिख सकते हैं। इस बार हमने सी की वैल्यू कितनी ले ली है? फोर ले ली। और ए की वैल्यू कितना फोर हो गई बी की वैल्यू कितनी हो गई टू हो गई। ऐसा क्यों किया हमने? क्योंकि ये कंडीशन है ना सिक्स है आइगन वैल्यू अब देखो यहाँ पर आइगन वैल्यू सिक्स आ रही है क्योंकि रो सम यहाँ पर सिक्स हो रहा है। ठीक है? रो सम सिक्स हो रहा है। क्लियर हो गई बात? ओके लेकिन ऐसा करने से हुआ क्या प्रॉब्लम देखो, इसका मतलब आपने क्या किया यहाँ पर? ए की वैल्यू आपने ली है फोर बी की वैल्यू आपने ली है टू और सी की वैल्यू आपने ली है फोर तभी तो ये मैट्रिक्स क्रिएट हो रहा है ना, इस वाली मैट्रिक्स को देख के। अब देखो A equal to four B equal to two तो फोर इंटू टू एट इसका मतलब फ़र्स्ट ऑप्शन डिस्कार्ड हो गया। सी ऑप्शन देखो, ये कह रहा है कि पहले डी देखो फोर इंटू सी सी का मतलब फोर तो फोर इंटू फोर कितना हो गया सिक्सटीन सिक्सटीन इक्वल सिक्सटीन और ये ए बी कितना है? सिक्सटीन माइनस ए बी मतलब एट हो जाएगा हमारा फोर इंटू टू करेंगे तो तो ये कितना हो जाएगा? Sixteen minus eight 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 equal to twenty four which is again false ये भी डिस्कार्ड हो गया। अब एक ऑप्शन बचा है भाई, ठीक है। जरा देखो, अब चार में से तीन तो डिस्कार्ड कर दिया आपने ओके सो एक इसका ट्रू है। अब इसको हम चेक भी कर सकते हैं इन वैल्यू से, अगर आप देखो। अब ये वैल्यू पुट कर देखो twenty four minus A B की वैल्यू कितनी है? एट हो गई मतलब four into four into eight तो twenty four minus eight sixteen और अगर यहाँ पर आप फोर पुट करें सी की जगह पर तो ये भी sixteen sixteen equal to sixteen मतलब सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। तो मैंने इसमें कुछ नहीं किया, सिर्फ़ गिवन इन्फॉर्मेशन से ऑप्शन को डिस्कार्ड किया और हमें फाइनल आंसर मिल गया इसका तो इसका सी ऑप्शन आपका ट्रू है। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी किसी को डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Okay thank you thank you so much.